पिछले दो मेहनों दुनिया के सामने रोज नहीं चुनावती सामने आ रही है जिससे इटली और अमेरिका पुरी तरह से बिहाल है आपको बतारे कि पिछले 24 घंटों के दौरान संक्रमर की 114 नए मामले सामने आए हैं अब तक जिन में से 17 लोहों का पुरी तरह से सूपड़ा साफ हो गया है इपको बड़े बड़े सहरों से लोग पलान कर रहे हैं आपको बता धाने की ग्रेमान पेले पंदर लाख लोग जो वीदेश से भारत आए तो जिससे राज सरकारोंे ने काफी लप्रवाई कि हैї जिन से वारस भारत में तेजी से फेल रहाерм है इसी को देखते हुए केवन सङ्टेश में महामारी के संक्रम हैं मामले सांUD भारत में 808 लोग अभी तक शंक्रमित हो चुके हैं जिनमें से अब तक सफ्ण । मुंबए vanous op 65 से महिला जा चुके है 1 और स्आधि साथ आपको पता योगी सरकार ने लिए बड़ा फैंसला जी आपको बतादे कि 21 दिनों के लॉक्डान जब से घोसित हुआ है तब से अपने घर से दूर रहे मजदूरों के लिए सबसे बड़ी चिंता का विसे बन गया है क्योंकि आपको बतादे कि पैसे कमाने के लिए दूसरी राजों से आ विस सरकार ने यूपी बॉर्डर पर फंसे मजदूरों के लिए घर पहुंचाने के लिए एक हजार जी हां एक हजार बसों की ब्रास्ता की है जिससे लोग अपने घरों तक आसानी से पहुंच जाए और साथ ही साथ यूपी के पचातर जिलों में मदद के लिए डियम और मंतराले ने 60 वर्श से उपर याने की जिनकी आयू 60 वर्श से उपर है उनके लिए केंदर स्वास्त मंतराले ने बड़ा आदेह दिया आपको बता दे कि इसी जी एचेस के जो लभारति हैं उनके लिए दवाओं की होम डिलेवरी देनिक आदिह दे दिया गया है और वहें इस ख़बर है कि लोगडाउन में मोदी ने जुरत मंदों के लिए मोदी कीट माटे की बीजेपी जिसमें आटा दाल समेट कई चीजे मिलेंगी जी आपको बतादे कि नरेंद्र मोदी ने इस संकट के समय जुरत मंदों की सहाथा के लिए हर संभ़ कोशिस कर रही है तो वह हैं आपका बतादे कि भारती जंन्ता पार्टी की ओर से मोदी कीट के नाम से जुरत मंदों तक ये समान पहुंचाया जागा और साधे साथ आपको बतादे कि ये कीट उन लोगों के लिए है जो स लगडाउन में काफी परसान है आपको बतादे की इस कीट में दाल चावल सामुन समेट कई ख़त समान इसमें उपलब्द है अगली ख़वर है की चाईना ने पाक को भिजी मदद जी आपको बतादे की इस वारत से लड़ने के लिए पाकिस्तान के मदद करने के लिए चायना ने मास्क वेंटिलेटर टेस्ट पोट्रेस्टिक कप्ले भिज रहा है आपको बतादे कि चाइना ने यहारा आथ समागरी ऐसे समय बेजी है जब इस महामारी से संक्रवीत लोग की संख्या 13-13 हो गई है जिन से 11 पाकिस्तानियों का पुरीतर से सूपरा साफ हो गया है